हम्म तो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ सभी बच्चे हष्ट पुष्ट स्वस्थ और एकदम मस्त होंगे। तो भाई आ गए हैं हम अभी आपकी क्लास को लेके। जल्दी से फटाफट से एक सेशन को लाइक कर दो, ठीक है, शेयर कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर दो। उसके बाद हम क्या करेंगे, अपना जो है क्लास रेगुलर वाला हम शुरू कर लेंगे, ठीक है। तो कौन कौन आया है एक बार मैं नाम भी देख लेती हूँ। अच्छा थर्टीन है, पुनीत, पूजा, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर। बेटा तो लड़का है कि लड़की है मुझे ये ज़रूर बता दे। Alka, Umesh, Ashwini, Nilesh, Ranjan, good afternoon, good afternoon, a very good afternoon भाई। हम्म चलो ठीक है, तो पहले सब्सक्राइब कर लो चैनल को और उसके बाद भाई आज का पहला प्रश्न आपके सामने है, ठीक है। प्रश्न क्या कहता है? प्रश्न कहता है कि भैया panda belongs to same family as that of bear, kangaroo, whale. बताओ जल्दी से, बताओ जल्दी से क्या क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पे। नागिनों की नागिन, शेष नागिन आप। वही बात ऐसी है, थोड़ा बच के पता चले कोई सपेरा बंद कर ले क्या डिब्बे में। Good afternoon Kumari Manisha, Manpreet, mechanical engineer. तो याद रखना आपका पांडा और बियर ये समवट आपका सिमिलर होता है और ये दोनों जो है एक ही परिवार से संबंध रखते हैं, एक ही परिवार से बिलोंग करते हैं, ठीक है। चलो ओके, विमलेश राठौड़, ओके ठीक है भाई। आगे हुई is father of zoology, Lamarck, Aristotle, Linnaeus, Darwin. तो आपको पता है आपकी ब्रांच होती है बायोलॉजी, बायोलॉजी ब्रांच है। दो शाखाएं इसकी हैं, दो क्या तीन शाखाएं इसकी है। एक आपकी बॉटनी हो जाती है, एक जूलॉजी हो जाती है, एक आपकी क्या हो जाती है, माइक्रोबायोलॉजी हो जाती है, है ना। यहाँ पे याद रखने वाली चीज ये है कि अगर बात करूं जूलो बायोलॉजी की और आपके जूलॉजी की, इसका फादर एक ही है जिसको हम नाम किस नाम से जानते हैं, एरिस्टोटल के नाम से जानते हैं, अरस्तु कहते हैं। बॉटनी के फादर है थियोफ्रेस्टस, क्या नाम है उनका, थियोफ्रेस्टस इनका नाम है। और माइक्रोबायोलॉजी के कौन है, एवी ल्यूवेनहॉक है। कौन है, एवी ल्यूवेनहॉक है। ये आपको याद रखना है। तो जूलॉजी के कौन हो जाएंगे, एरिस्टोटल हो जाएंगे, ये भी आपको याद रखना है। डार्विन फादर है इवोल्यूशन के, किसके, इवोल्यूशन के फादर है। लीनियस है टेक्सोनोमी के फादर, टेक्सोनोमी के फादर है। लेमार्क मॉडर्न फादर है, मॉडर्न फादर है किसके, इवोल्यूशन के ही। ये चीज आपको याद रख लेनी है, ठीक है। Answer will be B here. आगे है कि which is following is endangered species. Endangered यानी कौन सी होगी जो अबाउट टू एक्सटिंक्ट, यानी कि थोड़े हाल के टाइम पर अगर हम ध्यान नहीं देंगे तो वो आपकी विलुप्त होना शुरू हो जाएगी, ठीक है, वल्नरेबल में वो आपकी कन्वर्ट हो जाएगी। Black buck, blue sheep, Gangetic dolphin और आपका मिथुन। आप जल्दी बताओ यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा, जल्दी बताओ भाई यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा। I think आप सबको पता होना चाहिए कि इसमें से आपका एक वो था ना जिसको सलमान खान ने मार दिया था, ध्यान है सबको? सलमान खान ने इसका पका के खा गया था इसको, ब्लैक बक, काला हिरण। क्या हो जाएगा आंसर आपका? ब्लैक बक हो जाएगा, काला हिरण यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है, याद रखना इस चीज को। कुछ बच्चे यहाँ पे गैंगेटिक डॉल्फिन भी लेके आएंगे, बेटा एक बात चीज याद रखना, हमने यहाँ पे पूछा है लुप्त पर्याय, एंडेंजर्ड पूछा है, और आपकी गैंगेटिक डॉल्फिन जो है आपकी वल्नरेबल में आती है। किसमें आती है? वल्नरेबल में आती है, यानी कि ये इतनी कम हो गई है कि थोड़े टाइम के बाद ये एक्सटिंक्ट हो जाएंगी, ठीक है। आगे क्या है कि of dash of the following man made disaster which of the which is socially induced, ठीक है, यानी कि आपका मानव निर्मित आपदाओं में से कौन सी सामाजिक रूप से प्रेरित है। सामाजिक रूप से प्रेरित यानी कि आपके बहुत सारे लोगों के द्वारा वो चीज आपकी अफेक्ट होती है, कोई एक पर्सन की मेन uh, कोई अफेक्ट नहीं कर रहा है आपका। Debris avalanche, salt water intrusion. Avalanche क्या होता है? बड़ा बड़ा ढेर होता है ना, जैसे कि दिल्ली के अंदर कूड़े का पहाड़ है, वो एवालांचे होता है, ठीक है। Salt water intrusion, arson, ozone depletion. बताओ जल्दी से यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा। इजी है, इजी है, कुछ भी ऐसा नहीं है जो यहाँ पे आपको समझ में नहीं आएगा, बहुत इजी है। मैन मेड डिजास्टर है। देखो आपको एक चीज मालूम होनी चाहिए कि अगर आप बात करोगे किसकी, डेब्रिस एवालांचे की, मलबे हिमस्खलन की बात करोगे, तो यहाँ पे आपको ये लगेगा कि भाई ह्यूमन मेड ही होगा, मैन मेड ही होगा टोटली। तो ये टोटली मैन मेड नहीं होता है, आपके वोल्केनिक इरप्शंस भी होते हैं, वोल्केनिक इरप्शंस की वजह से भी आपका ये होता है, ठीक है। अगर बात करूं खारे पानी की घुसपैठ, ये आपका मानव से कोई लेना देना नहीं है, कांटा मारो इस पे। अगर आप ओजोन डिप्लेशन की बात करो तो आपको यहाँ पे दिमाग में आता होगा क्लोरोफ्लोरोकार्बन, पर आपके दिमाग में क्या नहीं आ रहा, इंफ्रारेड नहीं आ रहा। इंफ्रारेड रेडिएशंस जो होती है वो भी आपकी ओजोन डिप्लेशन को कॉज करती है, ये नेचुरल भी है साथ ही साथ में, ठीक है। आर्सन जो है किसी भी तरीके से नेचुरली नहीं होगा, ये टोटली मैन मेड है, ये टोटली मैन मेड है, ये आपको याद रखना है। तो आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, ठीक है, सॉरी सी हो जाएगा, यहाँ पे आर्सन हो जाएगा। आगे है study of tissue distribution in a stem is performed under anatomy, histology, cytology, ecophysiology. बताओ जल्दी से, इजी है। एनाटॉमी क्या होता है? इंटरनल स्ट्रक्चर की स्टडी क्या होता है, इंटरनल स्ट्रक्चर की स्टडी।
ठीक है, हिस्टोलॉजी क्या होता है? आपके टिश्यूज की स्टडी। साइटोलॉजी क्या होता है? आपके सेल की स्टडी। इकोफिजिकोलॉजी यानी कि आपके इकोसिस्टम में कैसे कैसे आपकी साइकिल्स चलते हैं उसका वहां पे हम यहाँ पे बात करते हैं। ठीक है, अब हमने बात करी है किसकी? Study of tissue. Tissue distribution, आपका टिश्यू किसमें आएगा? टिश्यू आएगा हिस्टोलॉजी में। तो answer will be B, answer will be B. ठीक है, कोई तकलीफ कोई दिक्कत वाली बात यहाँ पे नहीं होती। अगर इसने कहा होता स्टडी ऑफ सेल डिस्ट्रीब्यूशन तो हम उसको एनाटॉमी में ले चलते हैं। ठीक है, किसमें ले चलते? एनाटॉमी में ले चलते, पर इसने पहले ही बोल दिया स्टडी ऑफ टिश्यू, है ना, यहीं से जाहिर हो जाता है कि भाई हिस्टोलॉजी की बात यहाँ पे हो रही है। ठीक है, आगे आपका प्रश्न क्या कह रहा है? आगे आपका प्रश्न कह रहा है कि Nobel prize is not given in the field of physics, chemistry, medicine, civil administration. हमको पता है कि इसके अंदर नहीं दिया, दिया जाता आपका नोबेल पुरस्कार। इजी है। और यहाँ से देखो ये जितने भी क्वेश्चंस अभी आपको मैं करा रही हूँ, है ना, सारे टॉपिक वाइज है, एक एक क्वेश्चन आपका टॉपिक वाइज है। और मेक श्योर कि जो टॉपिक वाइज आपके क्वेश्चंस हो रहे हैं ये आप ध्यान से करो, इनके ऑप्शंस भी ध्यान से करो। और ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस ही मैं करा रही हूँ, अनटिल अनलेस आपका वो काम का नहीं है तो मैं नहीं करा रही बेफालतू, मैं उसको स्किप वैसे ही करा देती हूँ मैं। ठीक है, तो मेक श्योर आप अच्छे से करोगे। और आपका सिविल एडमिनिस्ट्रेशन में नागरिक प्रशासन के अंदर किसी भी तरीके का नोबेल पुरस्कार नहीं दिया जाता है, इस इन लोगों को नोबेल पुरस्कार से सम्मानित नहीं किया जाता है। आगे है कोकेन क्या है? Nerve depressant, nerve initiator, nerve stimulant, nerve impulse initiator. अगर मैं बात करती हूँ यहाँ पे कोकेन की बात करती हूँ तो कोकेन क्या करता है? आपने मूवीज के अंदर देखा होगा ना कि जो बंदा आपके कोकेन लेता है वो कोकेन लेने वाला क्या करता है, हवा में उड़ जाता है। क्या हो जाता है वो? हवा में उड़ जाता है, मतलब अलग ही आसमान में वो रहता है, है ना। यानी कि क्या है, डेप्रेसेंट तो कम से कम नहीं है, डेप्रेसेंट तो वो कम से कम नहीं है। क्या है वो? क्या है वो आपका? स्टिमुलेंट है। क्या है वो आपका? स्टिमुलेंट है। डेप्रेसेंट कौन सा होता है? जो आपके नर्वस सिस्टम को अफेक्ट करता है डिप्रेस करके, जैसे कि आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे, अल्कोहल हो जाएगा। क्या हो जाएगा? अल्कोहल हो जाएगा। ठीक है, नर्व इनिशिएटर यानी कि आपके नर्वस सिस्टम को जो थोड़ा बहुत कंट्रोल करता है वो इनिशिएटर में आ जाएगा। इसके अंदर डेप्रेसेंट स्टिमुलेंट दोनों आ जाएंगे। पर आपका मेन यहाँ पे जो आंसर है वो कौन सा होएगा? सी वाला हो जाएगा। आगे प्रश्न है कि bryophyte are often called as amphibian plant because they because they found both in water and land, do not have habitat preference, can eat insect, appear like frog. बताओ जल्दी से, जल्दी बताओ, इजी है। एम्फीबियन किसको बोला जाता है? जो आपका कहाँ रहे, वाटर पे और साथ ही साथ आपके लैंड के ऊपर भी रहे, ये होता है, ये होता है। इसमें चार बजे है ना, एक सौ दो। चलो आंसर क्या हो जाएगा? एक आपका ए हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। चलो आगे क्या है? Animal adapted to life in air are called arboreal, cursorial, volant, fossorial. बताओ जल्दी से। एर्बोरियल तो हमको बहुत अच्छे से पता है कि जब भी बात आ जाएगी एर्बोरियल की, यानी कि आपके प्लांट्स के ऊपर ये रहेंगे। बताओ जल्दी से। एट्थ का ए नहीं, ए नहीं होगा। अच्छा एट्थ का, हाँ एट्थ का तो ए होगा। चलो एट्थ का ए होगा, उसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। ठीक है, बताओ जल्दी बताओ, नाम से पता चल जाना चाहिए। देखो यहाँ पे लिखा है क्या, फोसोरियल, ये आपका होता है बरिंग के लिए, जैसे कि आपका अर्थवॉर्म होता है, मिट्टी के अंदर जाता है बोरोइंग से। अब एक दो और कम कर दिए हैं बी वाले। अब ये तो बताओ, अब आप कहोगे तो दूसरे वाला भी बता दूंगी मैं तो, है ना। चलो बताओ। चलो कर्सोरियल आपके वो होते हैं जो आपके भागते रहते हैं ना, तेज तेज भागते, रनिंग वाले जो होते हैं, रनिंग वालों को बोला जाता है। तो आपके पास एक आंसर बच गया है, that is वोलेंट। ठीक है, आगे क्या है कि which of the following is study of fossils. आपके फॉसिल्स के यानी कि आपके जीवाश्मों का अध्ययन कौन सा है यहाँ पे? इथोलॉजी, ईटियोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी, पैलेंटियोलॉजी। जब भी फॉसिल्स की बात आए तो आपका क्या आ जाएगा? पैलेंटियोलॉजी हो जाएगा। ठीक है, क्या हो जाएगा? पैलेंटियोलॉजी हो जाएगा, डी हो जाएगा। ठीक है, एक और काट दीजिए फिर मैं आंसर बता दूंगा। <laughs> अच्छा, बहुत स्मार्ट हो रंजन। आगे which of the following is a fish, important, NCERT के अंदर भी कराया था ये मैंने। जेलीफिश, लॉबस्टर, साल्मोन और आपका वेल। बताओ जल्दी से। Salmon, salmon is a fish, whale is a mammal. ठीक है, lobster and jellyfish are other things. ठीक है, आगे है कि an invertebrate does not have, क्या नहीं उसके पास होता इनवर्टिब्रेट के पास? नोटोकॉर्ड, बॉडी कैविटी, रेस्पिरेशन या फिर आपका एक्सक्रीशन। अच्छा, इनवर्टिब्रेट आपका किस बेस पे बोला जाता है, वर्टिब्रेट किस बेस पे बोला जाता है? If you are having your spinal cord, यानी कि if you are having notochord then you are vertebrate, if you are having no notochord then you are invertebrate. तो आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? नोटोकॉर्ड हो जाएगा कि इनवर्टिब्रेट के अंदर क्या चीज नहीं होती जो कि वर्टिब्रेट के अंदर होगी, सीधी सी बात है नोटोकॉर्ड। ठीक है, आगे प्रश्न क्या कहता है कि भैया लार्जेस्ट लिविंग एप क्या है? ठीक है, ओरंगटून, गोरिल्ला, गिबन, चिंपैंजी, जल्दी बताओ। Yes, salmon is a fish, what's a big deal? जल्दी बताओ भाई आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? गोरिल्ला, गोरिल्ला। ठीक, अगर मान लो गोरिल्ला नहीं होता तो आप क्या आंसर करते हैं? फिर आप गिबन करते हैं। ठीक है, आगे प्रश्न क्या कह रहा है कि भैया gynaecology related to study of cervix, female reproductive organ, ovary और यूट्रस। बताओ गायनेकोलॉजी किसको हम कहते हैं? गायनेकोलॉजी कल हमने पढ़ा था ना, गायनो, गायनी जिसको बोलते हैं। एक आपका गायनीमेस्टिया करके रोग आया था, गायनेमेस्टिया, जिसमें मेल के अंदर फीमेल डेवलप होने लग जाती है, गायनेकोमेस्टिया, ये हमने पढ़ा था। ये आपका मेल के अंदर होता है। ठीक है, कैसे ब्रेस्ट ग्रो करने लग जाती है, ब्रेस्ट जो है क्या करती है, ग्रो करती है। ठीक है, बताओ जल्दी से, फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। ठीक है, बी आंसर। आगे है कि mastology involve study of breast, mast cell, tumour cell, mammary cell. बताओ जल्दी से। अब देखो मास्ट सेल क्या होता है? मास्ट सेल वो होते हैं जो सेल आपके ब्रेस्ट सेल होते हैं। ब्रेस्ट सेल को हम मास्ट सेल बोलते हैं। एक तो हम खाली पूरी ब्रेस्ट के बारे में अध्ययन करें, एक उनके सेल के बारे में बात करें सिर्फ, या फिर ट्यूमर के बारे में, या फिर मेमोरी के बारे में। तो बताओ मैस्टोलॉजी आपका क्या हो जाएगा? मैम पता नहीं पेपर कैसा आएगा, डर लग रहा है पढ़ाते बहुत। हम्म, कोई बात नहीं पुनीत, सब भला होगा, कोई दिक्कत नहीं है। ए आंसर हो जाएगा, ब्रेस्ट, स्तन। ठीक है, हाँ जी, बहुत सही सचिन कुमार। आगे है कि entomology study of birds, insect fossils and fungi. Birds के लिए क्या होती है? ऑर्थिनो, ऑर्थिनोलॉजी। इंसेक्ट के लिए एंटोमोलॉजी। पैलियोलॉजी अभी हमें करा, पैलेंटोलॉजी अभी भी करा था हमने। फंजाई के लिए माइकोलॉजी। ठीक है, आंसर विल बी बी।
आगे क्या है कि इंटरनेशनल योगा दिवस is celebrated every year on twenty first May, May, twenty first June, twenty fifth May, twenty fifth June. बताओ जल्दी से। बहुत सही, इक्कीस जून भाई, इक्कीस जून, बहुत सही मनप्रीत। आगे है कि where is Central Food Technology and Research Institute is located? Chennai, Mysore, Hyderabad, Bangalore. बताओ जल्दी से। मैसूर। आगे है कि study of drugs and their action is known as pharmacy, palaeozoology, pharmacology, palaeontology. बताओ भाई, इजी है। अरे मैम लाइव नहीं है तुम्हारा, तुम्हारा ज्योति रिकॉर्डेड है बेटा, पोपट हो गया थोड़ा, है ना। चलो सी, सी उन्नीस का सी, बहुत सही, फार्माकोलॉजी, बहुत सही, वेरी गुड। हाँ तभी मुझे इसका नाम मालूम है, मुझे पहले ही पता था कि ज्योति आएगा और ये बोलेगा रिकॉर्डेड वीडियो है, तो मैंने पहले ही बोल दिया रिकॉर्डेड के अंदर, पक्का आओगे तुम। <laughs> आगे है which of the following is kind of fish? Sea horse, coral, silver fish, none of the above. Most probably A. Okay चलो बताओ, चलो बताओ बताओ। सी हॉर्स, सिल्वर फिश, यही तो ट्रैप होता है। सिल्वर फिश अगर बोल दिया तो जरूरी नहीं है कि सिल्वर फिश ही हो, ठीक है, सी हॉर्स हो जाएगा, समुद्री घोड़ा। आगे है कि which of the following is not correctly matched, जो आपका यहाँ पे अच्छे तरीके से मैच्ड नहीं है वो आपको बताना है, ठीक है। जिसके अंदर पहला कहा गया वर्ल्ड एड्स डे एक दिसंबर को बनाते हैं, यार एक दिसंबर है, सही कह रहा है। ह्यूमन राइट्स डे टेंथ दिसंबर, सही कह रहा है। फिर आपका कह रहा है world handicapped day, world handicapped day की अगर मैं बात करती हूँ तो इसको हम कब बनाते हैं भाई? तीन दिसंबर को बनाते हैं, दिसंबर तीन को बनाते हैं। ये आपका नहीं, इसमें नहीं है, यहाँ पे लिखा आया हुआ है। फिर कह रहा है कि आर्म्ड फोर्स फ्लैग डे, कह रहा है आठ दिसंबर, ये आपका गलत है, डी हो जाएगा। आगे है कि agronomy is a practice of raising plants and animal, crop plant, agriculture, fruits plant only.
अरे ठीक है, सॉरी का पढ़ लिया, कोई बात नहीं, तुम्हारी गलती नहीं बेटा, ये हर किसी के साथ होता है, इट्स कॉमन, इट्स लाइक कोई भी कर देता है। फ्रूट्स प्लांट्स के लिए अगर होता तो आपका हॉर्टिकल्चर होता, हॉर्टी नहीं पोमोलॉजी होता यहाँ पे, ठीक है। अब यहाँ पे बताओ, सी एग्रीकल्चर, हम्म, क्रॉप प्लांट्स के लिए होता है, याद रखना। एग्रोनॉमी किसके लिए होता है? क्रॉप प्लांट्स के लिए होता है, जो आपके खेत में उगती हैं उनके लिए हम बात करते हैं, तो एग्रोनॉमी होता है। आगे है कि science dealing with study of soil, pedology, pedagogy, ecology, pomology. Pedagogy तो हम समझते हैं, बच्चों के विकास को उसके अध्ययन करते हैं, सी टेट वाले बच्चे समझते होंगे अच्छे से। Ecology, interaction with abiotic components, है ना, interaction of biotic and abiotic components. Pomology, study of fruit. बचा क्या? पेडोलॉजी, पेडोलॉजी। आगे है कि energy is required for maintenance of life is obtained by a process called metabolism, phagocytosis, photorespiration, decomposition. बताओ जल्दी से, जल्दी बताओ कैसे कैसे नेम है, बस ये क्वेश्चंस कर लो, इसके अलावा तुमको इधर उधर नहीं जाना। मेटाबॉलिज्म क्या हो जाएगा? मेटाबॉलिज्म। अच्छा, मेटाबॉलिज्म भी दो तरीके का होता है। मेटाबॉलिज्म क्या क्या बोलते हैं? Sum of all reaction occurring in our body. दो तरीके का होता है, one is your anabolism, second is your catabolism. Anabolism का मतलब होता है बिल्डिंग अप, बिल्ड अप। कैटाबॉलिज्म का मतलब होता है ब्रोकिंग अप, ब्रोकन, ठीक है। एक आपका जैसे कि कार्बोहाइड्रेट है, कार्बोहाइड्रेट से हम ग्लूकोज बनाते हैं, दैट इज कैटाबॉलिज्म। एनाबॉलिज्म में क्या हो जाएगा, आपके अमीनो एसिड से हम प्रोटीन बना देते हैं, प्रोटीन बना लेते हैं, दैट इज योर एनाबॉलिज्म। याद रखना इस चीज को, ठीक है। चलो, रेस्पिरेशन के अंदर क्या होता है? रेस्पिरेशन के अंदर आपका कैटाबॉलिज्म होता है। आगे है कि, अ, Indian Institute of Science is located at Chennai, Bangalore, Kolkata, Mumbai. बताओ जल्दी से, बताओ जल्दी से आंसर क्या हो जाएगा।
हम्म, बैंगलोर। आगे है कि plant genetic material in gene bank is preserved at preserved at minus one ninety six degree Celsius in liquid nitrogen as seedling and meristem, mature seed dry, या फिर आपका प्री मैच्योर सीड, या फिर आपका राइप फ्रूट। बताओ जल्दी से, इजी है। अगर आपको कोई चीज स्टोर करनी है, अच्छा हाँ इसरो, बहुत सही। देखो अगर आपको कोई भी चीज स्टोर करनी होती है, आप कैसे स्टोर करते हो? घर पे देखा है मम्मी जो आपकी मेथी सुखाती है, धनिया पुदीना सुखा के फिर स्टोर करती है। गीली चीज तो कोई स्टोर नहीं करता, खराब हो जाएगी नहीं तो। आप करके देख लो, आप जो फ्रेश फ्रेश चावल निकले होते हैं, जो ड्राई नहीं होते, कच्चे होते हैं, उसको एक डब्बे में बंद कर लो, फंगस लग जाएगी उस पर, है ना। आप कितना ही फ्रिज में रख लो वो नहीं हो पाएगा, है ना। तो क्या होता है आपका, हमेशा ही मैच्योर जो सीड्स होते हैं बिल्कुल ड्राई कंडीशन में होंगे, उन्हीं को तो स्टोर किया जाएगा। जब आपकी बुवाई करते हैं जमीन की, तो वहां पे आपके जो गेहूं चावल फेंके जाते हैं, जो बोए जाते हैं, वो आपके क्या होते हैं, ड्राई कंडीशन में होते हैं, और उसी फॉर्म में हम स्टोर भी करते हैं। बीज लेके आते हो, मक्के का बीज लेके आते हो, मक्का बिल्कुल ड्राई हुआ हुआ आता है ना, गीला तो नहीं आता। चलो रंजन चौरसिया कह रहा है ले लो पुदीना। भाई मुझे समझ में आ रहा है कि तुम ये कौन सी मीम यहाँ पे याद मुझे करा रहे हो, और please do not do this. मेरे को भी इंस्टाग्राम की रील स्क्रॉल करना अच्छा लगता है, मैं भी देखती हूँ। आगे है myrmecology, study of insect and crustaceans and arthropods. <laughs> चलो बताओ जल्दी से, इजी है आंट्स के लिए, आंट्स के लिए, चींटियों के लिए, ठीक है। चलो बहुत सही। आगे क्या कह रहे हैं कि which among the following group is most abundant in terms of number of species identified, fungi, green plants, bacteria, insect. बताओ जल्दी से, सबसे ज्यादा नंबर ऑफ स्पीशीज इनकी है। हम्म, बैक्टीरिया बहुत ज्यादा पाए जाते हैं। बैक्टीरिया दो तरीके के होते हैं, एक तो आपके होते हैं कैसे, प्रो आर के बैक्टीरिया, एक तो आपके क्या होते हैं आर के बैक्टीरिया, एक आपका होता है you bacteria. ये आपके कैसे होते हैं, प्रिमिटिव, बहुत पुराने। ये आपके होते हैं पार्शियली डेवलप्ड।
ये अनडेवलप, अनडेवलप्ड होते हैं, ठीक है। चलो आगे प्रश्न क्या है कि यूफेनिक क्या है? Study of improvement of race, study of condition affecting organism, treatment of defective hereditary through genetic engineering, manipulation of gene. बताओ जल्दी से यूफेनिक क्या है? यूफेनिक, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, it's okay, it's all okay. देखो एक तो आपका होता है क्या, यूजेनिक्स, यूजेनिक्स, यूजेनिक क्या होता है? By genetic medium, by genetic medium improvement करे आपकी रेस को, और रेस भी किसकी, आपके ह्यूमंस की रेस की बात यहाँ पे की गई है। किसकी बात की गई है? ह्यूमन की रेस की बात की गई है यहाँ पे, ठीक है। वहीं पे अगर मैं बात करूँ किस चीज की, यूफेनिक की बात करती हूँ, तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम उनके ना सिंपट, जो जेनेटिक डिजीज होते हैं उन जेनेटिक डिजीज की ट्रीटमेंट करते हैं, ठीक है। क्या करते हैं? जेनेटिक डिजीज की ट्रीटमेंट करते हैं। ये चीज आपको अच्छे से पता होना चाहिए, थोड़ा सा बिल्कुल स्लाइटली सा अंतर है, ठीक है। तो कोई दिक्कत परेशानी वाली बात नहीं होनी चाहिए यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपके क्या आ जाएगी, study of improvement of race ही आ जाएगी, ठीक है। यूजेनिक्स हो या यूफेनिक हो, सेम चीज रखना वहां पे, ठीक है, सेम चीज रखना वहां पे, बस इतना सा फर्क है हल्का फुल्का सा कि हम यहाँ पे उसको क्या करते हैं, इंप्रूवमेंट कैसे करेंगे, जेनेटिक मीडियम पे ही करेंगे। यूफेनिक के अंदर भी सेम चीज होती है, जेनेटिक मीडियम पे ही हम करते हैं, ठीक है। चलो आगे है कि Araneology is study of aphids, spider, mites, bees. Naveen Kumar, ma'am ये साइंस है या जीके? बेटा तुमको शब्द देख के क्या लग रहा है, क्या है ये? ना ये साइंस है ना ये जीके है, ये है math, this is math, okay. And do let me know answer क्या हो जाएगा, ये कैलकुलेशन करो पूरी। चलो यहाँ पे स्पाइडर, स्टडी ऑफ स्पाइडर। आगे क्या है कि preservation of historical article is done in science of iconography, numismatic, museology, epigraphy. बताओ। अरे नवीन कुमार अंदाजा कैसे लगेगा, कभी पढ़ा होगा तो अंदाजा लगता है, हैं? कैसी बातें करते हो? लास्ट टाइम है, पढ़ लो, उसके बाद ये आपका चैप्टर रिपीट नहीं होगा। और यहाँ से एक घंटा यहाँ से पढ़ के अगर एक प्रश्न भी तुम अटेम्प्ट कर लोगे, कोई दिक्कत वाली परेशानी वाली बात नहीं है। और एक स्टडी जरूर मिलेगी आपको वहां पे, गारंटीड है, लिखवा लो, एक चीज की स्टडी जरूर पूछी जाएगी, ना पूछी जाए तो बता देना कि ना किसी ना किसी में तो आती ही आती है।
ठीक है, फिक्स क्वेश्चंस होते हैं ये, फिक्स क्वेश्चंस भी अगर तुम लोग नहीं कर पाओगे तो फिर तो क्या ही कहूँ मैं। म्यूजियोलॉजी हो जाएगा भाई, म्यूजियोलॉजी। प्रिजर्वेशन कहाँ करते हो हिस्टोरिकल आर्टिकल की? म्यूजियम में ही तो करते हो। चलो आगे है national science day in India कब मनाया जाता है? First February, twenty eight February, twenty eight March, thirtieth April. बताओ। ट्वेंटी एट्थ फरवरी, ठीक है, बी इजी। आगे है कि the example of hermaphrodite animal in which cross fertilization occur is hydra, ascaris, earthworm और सिल्कवर्म। हर्माफ्रोडाइट क्या होता है? मेल और फीमेल एक में ही, इन वन ऑर्गेनिज्म। फिर सोचने वाली बात है, अगर इस एक ही के अंदर दोनों चीज मिल जाती हैं। हैप्पी बर्थडे भाई Pratham, happy birthday to Pratham, happy birthday to you, happy birthday to you. ठीक है, चलो आ जाओ यहाँ पे। तो मैंने क्या कहा, हर्माफ्रोडाइट क्या होता है? जिसके अंदर मेल और फीमेल एक ही ऑर्गेनिज्म के अंदर मिले। और सोचने वाली बात है कि अगर मेरे अंदर मेल फीमेल भी हो तो क्या मैं दोनों का आपस में कभी खुद से ही फर्टिलाइज कर पाऊंगी? Not possible. क्या करेंगे? क्रॉस फर्टिलाइजेशन करेंगे। अब सोचने वाली बात है, क्रॉस फर्टिलाइजेशन दूसरे के साथ होगा कैसे? देखो क्या होता है ना कि आपका 69 पोजीशन तो सबने सुना होगा भाई, 69 वर्ड आप एक 69 बोलते सबको इजीली समझ आ जाना चाहिए। और यहाँ पे आपको कोई सेक्स एजुकेशन मैं नहीं दे रही हूँ तो प्लीज don't उस पॉइंट पे नहीं जाना, ठीक है। जस्ट ट्राई टू अंडरस्टैंड जो मैं आपको बोलना चाह रही हूँ, ठीक है। यहाँ पे आपका क्या है, ये अर्थवॉर्म है। क्या है आपका? ये अर्थवॉर्म है, ठीक है, ये अर्थवॉर्म है, ठीक है, ये अर्थवॉर्म के पैर है, ठीक है। इधर उसका मेल पोर्शन है, उधर इसका मेल पोर्शन है, इधर इसका फीमेल पोर्शन है, ठीक है। दूसरा वाला आएगा भैया इसके नीचे रेंगता हुआ, और इसके पैर अब ऊपर है, आपस में पैर मीट कर रहे हैं इनके, ठीक है। ऐसे इस तरीके से आएगा, एक ऐसे है तो दूसरा ऐसे, इस तरीके से आएगा, एक ऊपर है ऐसे ऐसे आएगा, ठीक है। इस तरीके की चीज आपकी बनेगी यहाँ पे। और यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे फीमेल पार्ट आ जाएगा ऐसे, और इसका यहाँ पे मेल पार्ट आ जाएगा। इस तरीके से आपकी क्या होती है, मेटिंग होती है। और ये किस कौन सी कंडीशन है, हर्माफ्रोडाइट की कंडीशन है, ठीक है। तो आपको यहाँ पे याद रखना है। और ये आपका होता है अर्थवॉर्म में, किसमें होता है ये आपका अर्थवॉर्म में होता है, केचुए में बहुत नॉर्मल होता है। <laughs> सचिन कुमार, देखो मैं इसीलिए बोल रही थी डोंट टेक इट अदरवाइज, ठीक है, it's just matter of a concept. आगे है, which of the following is not a feature of life? Organ system, responsiveness, reproduction, none of the above.
चलो, ये मैंने पूछा थोड़ी था किस किसने करा है किस किसने नहीं, तुम तो अपने ही पोल पट्टी खोलने लग जाते हो सबके सामने। बताओ इसमें से कौन सा आपके लाइफ का फीचर नहीं है? ऑर्गन सिस्टम है, रिस्पॉन्सिवनेस होता है, रिप्रोडक्शन होता है, नन ऑफ these, यानी कि आपका कोई ऑप्शन ठीक नहीं है यहाँ पे। ठीक है, चलो आगे है कि in biology water soluble substance are referred to hydrophilic, hydrophilic, hydrokinetic, hydrodynamic, hydrophobic. बताओ जल्दी बताओ। वाटर सोल्यूबल यानी कोई भी सब्सटेंस पानी में घुल गया, पानी से प्रेम करता होगा तभी उसके अंदर घुल गया। किसे बोलते ना कि वो उसके अंदर डूब गया, वो उसके अंदर घुल गया, वो उसके अंदर ये हो गया। मोहब्बत करोगे तभी ये चीज होगी, है ना। तो यानी कि यहाँ पे क्या होगा, लव होगा, मोहब्बत होगी, यानी कि फिलिक होगी। और याद रखना फिलिक का मतलब होता है लव, लव जो आपका पानी में घुलना पसंद करेगा, ठीक है। हाइड्रोफिलिक जो पानी में घुलना पसंद करेगा। अगर इसने कहा तो जो पानी के अंदर नहीं घुला तो उसको हम कह देते हैं हाइड्रोफोबिक। फोबिया मतलब दूर भेजना किसी चीज को, हेट करना, हेट करना, ठीक है, फिलिक हो जाएगा यहाँ पे। आगे है कि dactylogram is related with cereals, fingerprint, teleprint, perambulatory. बताओ भाई जल्दी से, इजी है। कौन कौन करता है वाला? चलो फिंगरप्रिंट क्या होता है आपका, फिंगरप्रिंट हो जाएगा यहाँ पे। आगे है कि 8 मई को हम क्या ऑब्जर्व करते हैं? World standard day, world red cross day, world telecommunication, Commonwealth day. बताओ जल्दी से। World red cross day. आगे है कि ऑर्थिनोलॉजी किससे संबंधित है? Crustaceans, bees, insect, bird. Easy है। ऑर्थिनो यानी कि बर्ड, ऑर्थिनो यानी कि बर्ड। आगे है कि Indian Institute of Vegetable Research is situated at Varanasi, Lucknow, Mysore, Bangalore.
वाराणसी, वाराणसी। आगे है कि इसमें से कौन सा आपका करेक्टली मैच नहीं है, क्या नहीं है आपका यहाँ पे करेक्टली मैच नहीं है, वो हमको देखना है। कह रहा है कि सीड कल्टीवेशन, फ्लोरिकल्चर, नहीं बेटा फ्लोरिकल्चर तो फ्लावर का कल्चर होता है। क्रॉप कल्टीवेशन एग्रोनॉमी सही कह रहा है, वेजिटेबल कल्टीवेशन हॉर्टिकल्चर सही है, फ्रूट कल्टीवेशन पोमोलॉजी सही है, यानी कि आपका ये वाला ए आंसर सही है, ये करेक्ट नहीं है, ये क्या नहीं है, करेक्ट नहीं है। आगे है where is Indian Institute of Remote Sensing located, IIRS कहाँ पे लोकेटेड है? हैदराबाद, बेंगलोर, देहरादून, अहमदाबाद। इजी है, देहरादून है। आगे क्या कह रहा है कि राइस जीन बैंक आपके वर्ल्ड का कहाँ सिचुएटेड है? चाइना, फिलीपींस, जापान, इंडिया। अब आप हो गए जी चावल, चावल मतलब कि भाई देखो पढ़ लो, पढ़ लो, फिलीपीन, चाइना ना जापान, फिलीपीन। और I think अभी साउथ कोरिया या कौन सा क्या है, कहीं पे टिकटॉक की रील्स बड़ी फेमस हो रही है, अपना गाना है ना वो जोनी जोनी आजा आजा करके ना, ऐसे करके कुछ गाना है, जीनी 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 आजा आजा, या जीमी जीमी आजा आजा, जो भी गाना है जिसको भी वो आजा आजा कर रही है, वहां पे उसका उनका मतलब होता है कि चावल खाना, चावल दे दो हमको, खाना दे दो हमको, ऐसा कुछ करके, ऐसा कुछ भी चल रहा है आपका फिलहाल ट्रेंड में चल रहा है, ठीक है, उनके उधर भूखमरी चल रही है। तो आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, फिलीपीन। आगे है कि soilless agriculture referred to, soilless यानी कि बिना मिट्टी के आप कोई भी एग्रीकल्चर करते हो तो क्या कहते हो? इंटरक्रॉपिंग, हाइड्रोपोनिक, सेरिकल्चर, हाइड्रोफोबिक। बताओ, जीनी जीमी <laughs> जो भी है। टिकटॉक तो बेटा इंडिया में बैन है, तो न्यूज है, न्यूज में ही पता चला था। जिमी जिमी आजा, हाँ बिल्कुल चाइना में जो भी है, जिमी को बुला रहा है चाहे जीनी को बुला रहा है, जाने वाला देखिए अपने को तो क्या है। तो आंसर क्या है, बी, हाइड्रोपोनिक। इसको हम बोल देते हैं वाटर क्रॉपिंग के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। आगे क्या है कि phycology study of fungi lichen bacteria algae.
वेस्ट बंगाल में बेटा पटसन होता है ना, ओहो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर राइस का नहीं है, पटसन का है वो, जूट का है ना, पटसन का है। क्या हो जाएगा यहाँ पे? फंजाई के लिए होता है माइकोलॉजी, इसका बैक्टीरिया के लिए bacteriology. Answer D, algae, algae. आगे है कि who is founder of homeopathy? Waksman, Laennec, Domagk, Hahnemann. बताओ जल्दी से। कोई ना रोहित, ठीक कर लिया करो, तुमको ज्यादा पता होता है। क्या हो जाएगा आंसर? हैनीमन, डी, हैनीमन। आगे प्रश्न क्या है कि xenobiotic which are inherently resistance to microbial attack are called as all the given options, persistent, biodegradable या फिर आपका रिकैल्सिट्रेंट। बताओ जल्दी से, इजी है। हम्म, ओके रोहित, फॉर श्योर, बिल्कुल। चलो तो आंसर क्या हो जाएगा? रिकॉल्सिटेरेंट हो जाएगा। क्या हो जाएगा अभी? रिकॉल्सिटेरेंट हो जाएगा, यहाँ पे डी आंसर हो जाएगा, सी नहीं होगा। ठीक है, आगे which of the following is used in the treatment of cancer? Psychotherapy, chemotherapy, electrotherapy, physiotherapy. Bio, ये वीक बायो का ही जाएगा। लास्ट वीक हमने फिजिक्स करा था, अब बायो है, नेक्स्ट वीक केमिस्ट्री के क्वेश्चंस आएंगे। ठीक है, तो डू इट। बताओ। बिल्कुल कीमोथेरेपी, कीमोथेरेपी जिसकी वजह से बाल तक उड़ जाते हैं, बाल तक उड़ जाते हैं। आगे है which of the following is allied activity of agriculture. Allied मतलब कि उससे संबंधित गतिविधि है। लाइव स्टॉक यानी पशुधन, small scale industry, money lending, insurance. तो हमको पता है कि कृषि के ऊपर आपका क्या जाएगा, लाइव स्टॉक आ जाएगा, पशुधन आ जाएगा। ठीक है, चलो हम्म आगे क्या है कि which one among the following animal is mammal. Mammal कौन सा है? ग्रेट इंडियन बस बस बस्टर्ड बास्टर्ड है। ठीक है, चलो घड़ियाल, प्लेटिपस, हॉर्नबिल। देखो प्लेटिपस एक ऐसा एग्जाम्पल है जो कि है मैमल, जो कि है मैमल। मैमल वो होते हैं जो विविपोरस होते हैं, पर ये क्या है आपका ओविपोरस, पर ये अंडा देता है, अंडा देने के बावजूद भी क्या है, मैमल है। ठीक है, कैंसर मतलब अनकंट्रोल माइटोसिस, बिल्कुल सही। आगे है कि पैवो क्रिस्टेहेसिस साइंटिफिक नाम है किसका?
किसका है भाई साइंटिफिक नाम? हम सबको पता है आंसर क्या हो जाएगा, टाइगर, मैन, फ्रॉग और पिकॉक। टाइगर का क्या होता है हमको पता है, पैंथेरा टिग्रिस से होता है, होमोसैपियन राना टिग्रीना होता है, तो बचा क्या? Peacock, peacock. मायरमैकोलॉजी आंट्स का था, ये तो हो गया था। आगे वर्ल्ड नो टोबैको डे किस, किस दिन ऑब्जर्व किया गया था? पहला है आपका थर्टी फर्स्ट मई, यही सही हो जाएगा, ज्यादा जाएंगे नहीं यहाँ पे हम इतना डीप में। आगे है कि होलोग्राफी एक ऐसी टेक्निक है जिससे हम क्या करते हैं, recording a permanent sharp two dimension black and white और multi colour photograph, recording a permanent three dimensional multi colour photograph, recording a permanent three dimensional black and white photograph, recording a permanent three dimensional photograph of a given single colour और अ मल्टी कलर। हाँ बताओ जल्दी से। तो भाई आपका होलोग्राफी होता है जब आपका कैसा हो, परमानेंट हो, थ्री डायमेंशनल हो और आपका सिंगल या फिर मल्टी कलर की बात हो रही हो। डी, डी, ठीक है। चलो आगे है कि नेशनल केमिकल लेबोरेटरी कहाँ पे स्थित है? मुंबई, हैदराबाद, बेंगलोर और पुणे। और पुणे, तो हमको पता है आंसर क्या हो जाएगा, पुणे। बेटा रजत ये कुछ याद करने का आपको याद करना है, फैक्चुअल चीजें हैं। अब ये तो आपको ऐसे कैसे याद करनी पड़ेगी इस चैप्टर में। तो where is botanical survey of India headquarter? Lucknow, Darjeeling, Kolkata, उठके मुंड। कैसा नाम है ये? सी, कोलकाता। कितने फॉर्म रिजेक्ट हुए? हाँ चलो आगे है कि who among the following was awarded Nobel Prize for path path breaking distribution of development treatment against Parkinson disease? बताओ। Arvind Carlson, Walter Kohn, Robert B Laughlin, Farid Murado. बताओ जल्दी से। अरविंद कार्लसन, अरविंद। आगे branch of agriculture which deal with feeding, shelter and health breeding of domestic animal is called dairy science, veterinary science, poultry, animal husbandry. बताओ जल्दी से। वेटनरी साइंस। आगे study of field crop is called pomology, agronomy, olericulture, floriculture. शब्द ध्यान है, एग्रोनॉमी, एग्रोनॉमी।
अरे दिस टोटल सेवेंटी कुछ क्वेश्चंस है, जल्दी जल्दी कर लो, रीड एंड टिक है। Toxicology related to study of virus, disease, bacteria, poison. Toxic का मतलब ही क्या होता है? पॉइजन, तो answer will be poison, D. अरे ये नहीं है आप लोगों के लिए, बिल्कुल भी नहीं था ये। आगे है scientific study of birds is known as limnology, malacology, herpetology, ornithology. Birds के लिए हमको पता है क्या आएगा, ऑर्थियोलॉजी आएगा। चलो आगे है study of visceral organ, angiology, arthrology, anthropology, splanchnology. हम्म हम्म अच्छा था ये स्प्लैंचोलॉजी। क्या आंसर हो जाएगा आपका? नवीन कुमार, आपको कुछ डिस्कस करना ही नहीं है, ये आपकी निरी ब्रांचेस है, ठीक है। आपके जिस दिन बायो का पहला चैप्टर हुआ था उस दिन मैंने पेड़ के अंदर भी कराई थी, पूरी लिस्ट लिखा रखी है किसका अध्ययन क्या है क्या नहीं है, ठीक है, पूरा आपका ब्रीफली बताया हुआ है। और अगर यहाँ पे मैं बताऊंगी तो बार बार तो ऑप्शंस तो वही घूम फिर के आ रहे हैं ना, है ना। तो ये आपका रीड एंड टिक है। लिम-, लिमनोलॉजी लेक्स, बहुत सही बिट्टू, लेक्स के लिए नहीं होता, रॉक्स के लिए होता है। Study of extinct animal is called herpetology, ornithology, geology, palaeontology. नहीं, स्टडी ऑफ, हाँ ठीक है बताओ। स्टडी आपका अगर एक्सटिंक्ट हो गया यानी कि वो गायब हो गया है, गायब हो गया तो क्या हो जाएगा, कौन सी स्टडी होएगी? और बस ही बात है, पैलियंटोलॉजी हो जाएगा, ठीक है। आगे है कि study of newly born up to age of three month is called chorology, conchology, neonatology, nematology. नहीं नहीं, नियो नहीं, नियोनेटोलॉजी, नियोनेटोलॉजी। सिल्वीकल्चर किससे संबंधित है? Culture of hilsa, culture of silver carp, oil producing plant, forest crop. Silviculture जो आपके सिल्वर को प्रोड्यूस करते हैं ऑर्गेनिज्म, वो यानी कि कल्चर ऑफ सिल्वर कार्प। आगे है bee keeping is known as sericulture, apiculture, aquaculture, agriculture. तो हमको पता है सेरीकल्चर होता है सिल्क के लिए, एपीकल्चर होता है बीज के लिए, एक्वा होता है पानी के लिए, एग्री होता है आपका फॉरेस्ट के लिए, ठीक है। तो B will be your answer. आगे है epigraphy is study of which of the following, coins, inscriptions, temples और बर्ड्स। जल्दी बताओ यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा। इजी है। शिलालेख जो होते हैं, इंस्क्रिप्शंस जो होते हैं, उसके लिए आपकी एपिग्राफी होती है, ठीक है। आगे प्रश्न क्या है कि largest herbarium of India is located at Kolkata, Lucknow, Mumbai, Coimbatore.
जल्दी बताओ। ए कोलकाता। आगे क्या कह रहे हैं कि which one among the following is largest monkey? Spider monkey, baboon, gorilla, howler monkey. ये हम कर चुके हैं, जिसका आंसर क्या था? गोरिल्ला। आगे है centre of DNA fingerprint and diagnostic is located at Hyderabad, Bangalore, New Delhi, Chennai. बताओ जल्दी से। हैदराबाद। आगे क्या है भाई? Centre of cellular and molecular biology is situated at, सबको पता होना चाहिए हैदराबाद में, ये भी डी। आगे है हाइड्रोपोनिक किससे संबंधित है? अभी अभी हमने बात करा था कि आपका जो प्लांट है वो पानी के अंदर उगेगा तो कौन सा हो जाएगा? हाइड्रोपोनिक हो जाएगा, यानी कि plant without soil. Exactly, plant without water, no no no. ठीक है, आगे क्या है कि phytotron is facility through which plants are grown up in disease less circumstances, species of extinct plants are conserved, plants become available to grow up in a controlled condition, mutation is affected. बताओ जल्दी से भाई, बताओ। आपके जो प्लांट्स हैं उनको हम एक कंट्रोल कंडीशन के अंदर ग्रो कराते हैं, उसको हम बोलते हैं फाइटोट्रॉन। ठीक है, चलो आगे study of fishes is called cryptology, सिक्रोलॉजी, ichthyology, lepidopterology. Some questions can come from these questions. Yes, of course, that's why I'm here. ठीक है रजत त्रिपाठी, इथायोलॉजी सी। आपको मैं टाइम भी कम दे रही हूँ क्योंकि ऐसे क्वेश्चंस ये है नहीं कि आपको बहुत ज्यादा टाइम चाहिए, ये रीड एंड टिक वाले हैं। ठीक है, आगे है कि study of butterfly is called euthiology, neonatology, lepidopterology, palynology. C बहुत सही, lepidopterology. Which of the following is a real fish? हम्म, बहुत बार पूछा जाता है इस तरीके का प्रश्न आपका। Crayfish, cuttlefish, flying fish, silver fish. Silver fish हम पहले कर चुके हैं, फ्लाइंग फिश कर चुके हैं कि ये दो तो नहीं है। अब आपके पास दो ऑप्शन है, one is cray and second is cuttle. Hmm, बहुत सही, कटल फिश, बहुत सही रंजन। आगे प्रश्न क्या है कि study of ageing is known as gerontology, ethnology, anthropology, thanatology. बताओ, उम्र बुढ़ापा तब चढ़ता है तो क्या अध्ययन आपका किया जाता है? Gerontology. Study of bones is done under the branch of science called geology, serology, orology, osteology. दांत पूछा होता, टिथ पूछा होता, टिथ पूछा होता तो हम बोल देते ओडोंटो, बोन पूछा है तो कह देंगे ओस्टियो। आगे है कि study of snake is known as serpentology, ornithology, herpetology, ichthyology. तो हम पढ़ता है फिशेस के लिए है, काट दो डी को तो बेशक से। अब बताओ एबीसी में से। हम्म, बहुत सही, serpentology. So this was all your questions guys. Do subscribe to Engineers Adda247 और इंस्टॉल कर लेंगे आप प्ले स्टोर से ऐप को भी, और साथ में सेशन को लाइक कर देंगे, शेयर कर देंगे, कमेंट कर देंगे, सब्सक्राइब कर देंगे। कंजूसो कर दिया करो लाइक, ठीक है। चलो तो इट्स डन फॉर टुडे। और जिसको नहीं पता है मैं बता दूं, मेरी क्लास होती है 1 बजे और 3 बजे। मिलते हैं अब कल की क्लास में। और पेड वाले बच्चों शायद से आज आपकी शाम की क्लास शाम को भी ना हो पाए, क्योंकि पता है यहाँ घर से मैं ले नहीं सकती भाई, पेन टाइम I showed नू ना, तो लेट्स सी कल अगर हो पाए तो। तो good bye, have nice day और स्टे हैप्पी। हाँ।